खुशी के गीतों के भी सोमवार को सुबह कुंदा तर इस्ति सेंट थामस चर्च में परभू यूश्यू मसी का जन्मदिन क्रिस्मस की रूप में उस्सा के साथ मनाया गया, केरोल गीत पर अनुयाई खुशी से जुमे और नाजगा कर एक दुसरे को यूश्यू के जन्मदि रोशनी से जगमक चर्च सहीत विभिन मसीही धर्मस्तिलों पर प्रभू यूश्यू मशीह का जन्मद सोध हुंधाम से मनाया गया, महाराष्ट के प्रकास गायकवार ने संगीत में केरोल गीत के माध्यम से शान्ती भायचारा और क्रिस्मस के आगमन का संदेश दिया, ब् अब आप गईए इश्यू मसीह के जन्मदिन की हर्दिक शुपकामना बदाए देते हैं और 25 दिसंबर जो है इश्यू मसीह के जन्मदिन के रूप में पूरे विश्व भर में इश्यू मसीह के जन्मदिन के रूप में जाना जाता है, जिसे बड़ा दिन भी कहते है, मेरी क्रिस्मस भी कहा जाता है और जो क्रिस्मस दे है वो प्रभी येश्व मसी का जनम दिन है प्रभी येश्व मसी मानव अवतार लेकर 2000 वर्ष पुर्व इस संसार के अंदर आए और उन्होंने प्रेम त्याग महबत का एक पाठ सिखाया और भाईचारे की पृति और प्रभी येश्व मसी ने ब मेल, धीरच, क्रपा, भलाई, विश्वास, नमरता और सयम ये पाठ लोगों को सिखाया कि मानव ता जो है, मनुष्य जो है, मानव धरम है, वो सर्वर प्रतम है क्योंकि यदि हम एक दूसरे से, एक दूसरे से प्रेम करते हैं, एक दूसरे से का सम्मान करते हैं, एक दूसर का जब हम सम्मान करेंगे जब एक दूसरे का हम आदर करेंगे तो हमें वो सम्मान प्राप्थ होगा एक दूसरे का हम आदर करेंगे तो हमें आदर प्राप्थ होगा और ये जो संदेश है ये संदेश दिया गया तो क्रिश्मस जो है वो प्रभु येश्यु मसी का जनम दिव वो बाइबल के अंदर योहना 3.16 के अंदर लिखा है कि परमेश्वन ने इस संसार से ऐसे महबत किया और उसने अपने पुत्रे को दे दिया ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नाशनाव परंतो अनंजीवन पाए सो क्रिस्मस जो है प्रभु येश्व मसी के जनम का जो संदेश है सरव प्रतम गरणियों को संदेश दिया गया था स्वर्दूतों के द्वारा और जोतिस्यों को जो संदेश दिया था वाइसमेन बुद्धिमान जो हम जानते हैं कि जोतिस्यों सास्त्र अज संसार के अंदर ह जोतिशियों ने, खगोल सास्तियों ने, तारों के द्वारा उन्हें संदेश दिया गया, कि एक राजा का जनम हुआ, वो बैबल जो है, इशु मसी का जो जनम है, वो बले दिन के रूप में, क्रिस्मस के रूप में मनाये जाता है, क्योंकि रूम्यों तीन तेविस के अंदर इस फ्रकार से कहा गया, कि सब ने पाप किया, और परमिश्वर की महिमा से रही थे, सो आपको पुन, हम इशु मसी के जनम दिन की और क्रिस्मस की हरदिक हरदिक शुपकामना देते, बदाए देते, इश्वर का अनुगर आपके उपर, सभी के उपर बना रहे है, मैं सबसब पहले आपको भी बदाए देता हूँ, कि हमारे क्रिस्मस का जो तेहवार है, बड़ उस्वा के साथ मनाए दाता, यह संदे साथ सारे सहर में पहुचाते, जिले में पहुचाते, मैं जिले की सारे कोई भी जाती धरम क्यों नहों, सभी लोगों को बदाए देता हूँ, संधामस्चर्च की और से बदाए देता हूँ, इसलिए कि सभी हमारे सहयोग करते हैं, हम आपस में यही की मिल के रहें और यहां का जो कारिय क्रम है, विशेश करके क्रिस्मस का तेहवार जो है, तो मैं मानता हूँ, कि ये उधार के साथ मनाए जाता है, उधार करता का रूप मतनब मनिश्य पापों से इस संदेश के दोरा छुटकारा पाए, और विशेश करके परवी इश्यमसी का जनम हुआ औ यही था कि जब मनिश्य पाप किया, आरम से जब आदम और हवा को परमिश्य ने बनाया, पती पतनी को दोनों को बनाया, उन्होंने परमिश्य की आग्या को उलनगर करने से उसके प्रेम को तोड़ कर दूर हो गए, और दूर होने के कारण से परमिश्य ने फिर मनिश्य को न कुछnya को धार के लिए और उस समय का संदेश आया कि तुम्हारे लिए आज दावुद् के नगर में उधार करता इक जनम हुआ लोग बड़ा आनन से हुआ के उधार की राह देख रहे थी छुटकारा की राह देख रहे हमें पापों से कुझ छुटकारा देगा हमें इन बंदनों से कुझ छुटकारा देगा हमारे समयश्याओं से कुझ छुटकारा देगा परंत जब यह संदेश सर्दूतों के दोर आय तो सारे लोग आनंज से भर गए तो मेरा ये कहना है कि प्रभीश मसी का क्रिस्मस का तेवार हमारे लिए उधार का दिन कहलाता है ताकि मनिश ये इस संदेश को सुनकर उधार को पाएं जो हमारे वक्ता जो आया इन दोर से उन्होंने बहुत अच्छे प्रभीश मसी के बारे में संदेश बाटा ताकि लोगोंने सुना और आनंद के साथ उन्होंने गरहन किया तो मैं चाहता हूँ कि हमारा जो क्रिस्मस का तेवार सब के साथ बाइसारे के साथ रहे और हमारा जो पुलिस प्रसांस को भी में धन्यवाद देता हूं और ताकि इसलिए कि हमारे पूरा सयोग करते हैं और देखरे करते हैं और बड़े सांती पूर्वक से हम तेहवार को बनाएं और गौर्मेंट का जो नियम है सुप्रेम कोड का जो नियम आया कि साउन के बारे में लिखा तो हमने उसका नियम क अब्रस का पालन किया और नहीं दस बज़े का हमारा टाइम दिया था मनेख्यों कि वाईबल कहती है आपने अदेखरियों का अदहिन रहो और उसकी आज़्या पालन करो उन्होंने दस बज़े की मिटिंग को बंद कर दिया Всimana कब हैं और और दसमिव सब से पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भुलें